अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the another new video. आज हम बात करने वाले हैं placenta के बारे में। तो बेबी डिलीवर होने के कुछ सेकेंड ही बाद placenta भी डिलीवर हो जाता है। उस placenta का क्या यूज़ है, कितना यूज़ है, आजकल तो टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है कि पूछो ही मत। placenta के क्या क्या इस्तेमाल है, अगर आज इस आप वीडियो को देख लेते हैं तो आप भी मेरी तरह हैरत में पड़ जाएंगे कि, कि placenta के क्या क्या यूज़ हो सकते हैं। तो what do you humans do with placenta हो placenta के साथ लोग क्या क्या कर रहे हैं। तो आज का क्वेश्चन है, answer is the placenta dense tissue can help with reconstructive, reconstructive के लिए मदद करता है। Procedures the healing of the wounds and the burns, ocular procedures, spinal surgeries यानी स्पाइन जो रीढ़ की हड्डी की सर्जरी में भी मदद करता है, and other medical needs, medical के लिए भी यूज़ होता है और माना जाता है। तो placenta donation must be done through can a accre accredited tissue bank, यानी बैंक भी आजकल अवेलेबल हो चुके हैं जो जिसको placenta भी हम सेव कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में हम इसका यूज़ कर सकेंगे, यूज़ कर सकते हैं। इसके बारे में आगे बढ़ते हैं। You will need to get specific authorizations. तो आजकल मेडिकल के लिए भी यूज़ होता है placenta और स्पाइनल सर्जरीज़ के लिए, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें हेल्पफुल माना जाता है placenta. और कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनके नाम तो मैं यहाँ पर नहीं लूँगी, वहाँ पर placenta का बहुत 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 ज़्यादा यूज़ होता है। मैंने ऐसा पढ़ा है, इस बेस पर ही कॉन्फिडेंटली बोल पा रही हूँ। क्या आप में से कुछ लोग placenta को यूज़ करते हैं या फिर नहीं करते हैं, या फिर इससे पहले आपको placenta के यूजेस के बारे में क्या पता था या फिर नहीं था, वो जो भी आपकी राय है वो कमेंट बॉक्स में लिखना ताकि औरों को भी ये बात पता चल सके कि बेबी डिलीवर होने के कुछ सेकेंड बाद जो placenta डिलीवर होता है हम उसको बैंक में भी जमा कर सकते हैं। एक प्रॉपर बैंक भी बनाया गया है, आजकल अवेलेबल है, जहां पर हम अपना placenta सेव कर सकते हैं। और कई सारी ऐसी इस्तेमाल बताई जा सकती है जैसे मेडिकल नीड्स, मेडिकल के लिए भी ये कहीं ना कहीं बहुत बेनिफिशियल है और सर्जरीज़ के लिए भी। और यहाँ पर लिखा भी है healing of wounds and the burns, इसके कई सारे फ़ायदे हैं। इसके लिए एक प्रॉपर वीडियो डेडिकेटेड इंशाल्लाह कभी बनाऊंगी मैं। और मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस हो चुके हैं तकरीबन फोर हंड्रेड प्लस हो चुके हैं इंशाल्लाह, फोर फिफ्टी होने ही वाले हैं। तो आप सभी का दिल से शुक्रिया, आप सबने मुझे इतना सपोर्ट दिया, मेरी वीडियोस को पसंद किया और वन मिलियन से ज़्यादा के व्यूज़ आ चुके हैं मुझे वन ईयर के बाद ही। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। As a housewife, as a mother मुझे एक मोटिवेशन सा मिला है जब मैंने अपनी जर्नी, जो मेरी प्रेगनेंसी की जो जर्नीज़ मैंने शेयर की, आप लोगों ने खूब पसंद किया मेरी इस जर्नी को। फिर मैंने कंटिन्यूसली अपने इस काम को कंटिन्यू रखा और आज देखिए वन मिलियन क्रॉस हो चुके हैं। आई थिंक फिफ्टीन हाँ लाख से ज़्यादा व्यूज़ आ चुके हैं मेरे चैनल पे। तो बहुत जल्दी टू मिलियन भी होने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबका सपोर्ट ऐसे ही बना रहा तो एक दिन टेन मिलियन की जो जर्नी है उसको भी करूँगी इंशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर।